पॉलिसी बाजार पर एक करोड़ रुपए का टर्म लाइफ इंश्योरेंस केवल चार सौ पचास रुपए महीने से शुरू। वाह!
नोएडा में एक हाई प्रोफाइल एक गैंग है जिसका पर्दाफाश पुलिस ने किया है। गैंग जो है वो आ, काफी पॉश इलाकों में एक बड़ा उन्होंने दफ्तर खोला था। दफ्तर खोलने के बाद वो यहां पर ठगी करते थे और इन्होंने सौ से ज्यादा कर्मचारियों को, लोगों को बेवकूफ बनाने के लिए रखा हुआ था। मतलब पूरा सुनियोजित ढंग से कैसे लोगों को के साथ ठगी की जा रही है, उनका पैसा ऐंठा जा रहा है, इसकी पूरी तैयारी थी। क्या वादा था कि मेडिकल में सरकारी कॉलेजों में दाखिला करा देंगे आपके बच्चों का, उसके नाम पर करोड़ों रुपए की ठगी ये कर रहे थे। अब दफ्तर जो है वो बंद हो चुका है। लोग हैं वो जिन्होंने पैसे दिए अपने बच्चों के भविष्य के लिए, वो अब इस पूरी ठगी से आहत होकर, परेशान होकर पुलिस के पास चले गए हैं और पूरी जो गैंग है अब फरार है। पुलिस ने केस तो दर्ज कर लिया है और आरोपियों को पकड़ने की कोशिश भी की जा रही है, जगह जगह दबिश भी हो रही है। नोएडा के सेक्टर तिरसठ की जो इमारत है वहां पर कुछ लोगों ने दो सितंबर को एक फ्लोर कैसे किराए पे लिया और किराए पे लेने के बाद दो लाख रुपए के किराए पर इस फ्लोर को लिया गया। करियर जंक्शन नाम से एक पूरा दफ्तर बनाया गया। दफ्तर में एक CEO, manager, accountant, HR manager, caller सब मिलकर सौ से ज्यादा लोगों का स्टाफ बनाया गया और उसके बाद कैसे पूरी सुनियोजित तरीके से लोगों से पैसे की ठगी की गई, इसका भांडाफोड़ हुआ है। मैं इस पर ज्यादा जानकारी के लिए सीधे अपने सहयोगी मुकेश के पास आपको लिए चलता हूं। मुकेश हमें थोड़ी जानकारी भी देंगे और समझाएंगे कि किस तरीके से पुलिस ने अब तय कोशिश कर रही है इन लोगों को पकड़ने की। मुकेश, ये बड़ा ही सुनियोजित ढंग से एमबीबीएस की सीटों पर लोगों को एडमिशन दिलाने के नाम का धंधा चल रहा था। कितने लोग अब तक इस धोखाधड़ी के शिकार हो चुके हैं?
हाँ देखिए, बेसिकली ये हाई प्रोफाइल गैंग है जिसने सितंबर के महीने में नोएडा के सेक्टर तिरसठ में एक एक बड़ी सी बिल्डिंग में, जो कमर्शियल बिल्डिंग है, इस बिल्डिंग में दो फ्लोर किराए पर लिए थे और दो लाख रुपए किराया था इस पूरे फ्लोर का और वहां पर करीब सौ लोगों का स्टाफ रखा। उसके बाद जो कॉलर थे इस ऑफिस के, उन्होंने ऐसे लोगों का डेटा निकाला जो नीट की परीक्षा पास कर चुके हैं या फिर एमबीबीएस में दाखिला चाहते हैं। ऐसे लोगों का डेटा निकाला गया और फिर ये कॉलर उनके घर वालों को फोन करने लगे कि आपके बच्चे का एडमिशन हम करा देंगे और अच्छा कॉलेज दिलाएंगे, सरकारी कॉलेज दिलाएंगे जिसकी काफ़ी वैल्यू होती है, लेकिन इसके बदले 20 से 25 लाख रुपए देने होंगे। तो कई सारे लोगों ने ऐसे फ़ोन को, ऐसे लोगों से बात नहीं की, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो उनकी ट्रैप में आ गए और आ, उन्होंने 20 लाख या 25 लाख रुपए इनको दे दिए।
ऐसे बहुत सारे लोग हैं, चाहे वो दिल्ली के हों, गाजियाबाद के हों, नोएडा के हों या दिल्ली और एनसीआर के बाहर के हों, जो इनके जाल में फंसते चले गए। और इन सभी ने सबसे पैसे लेने के बाद मोस्टली पैसा इन्होंने कैश में लिया और बाकी पैसा इन्होंने ऑनलाइन लिया। पैसे लेने के बाद इन्होंने सबसे कहा कि जिन कॉलेजों के लिए बात हुई थी वहां के इन्होंने फर्जी एडमिशन लेटर लेटर जारी किए और साथ में जो मेडिकल काउंसिल होती है उसका फर्जी एक लेटर भी जारी किया, जिससे लोगों को लगा कि शायद उनके बच्चे का एडमिशन हो गया है। तो वो लेटर लेकर जब वो कॉलेजों में गए, जिन कॉलेजों के लेटर जारी हुए थे, जब वहां पर पहुंचे तो पता पड़ा कि ये लेटर फर्जी है। और सभी लोगों को इन्होंने एक दिन भेजा, यानी 19 दिसंबर को इन्होंने जितने भी इसमें विक्टिम थे 19 दिसंबर को उन्होंने इन लोगों ने कॉलेजों में भेजा। लेकिन जब कॉलेज पहुंचे, अलग-अलग कॉलेजों में पहुंचे, वो चाहे, चाहे कॉलेज फरीदाबाद का हो या आगरा का हो, जब वहां पर पहुंचे तो पता चला कि ये तो सब लेटर फर्जी हैं। उसके बाद सभी लोगों ने इस गैंग के लोगों को कॉल करना शुरू किया तो सबके मोबाइल बंद आने लगे। और जब ये दफ्तर आए इनके नोएडा सेक्टर तिरसठ में तो दफ्तर बंद मिला। उसके बाद फिर इन लोगों ने पुलिस में शिकायत की और जब पुलिस ने जांच की तो ये पाया कि जो 8 से 10 इसमें जो मेन लोग हैं, जो मुख्य आरोपी हैं, उन सभी ने अपने फर्जी नाम रखे हुए थे। बहुत सारे आरोपी हिंदू थे लेकिन उन्होंने अपने मुस्लिम नाम रखे हुए थे और पुलिस ने सभी की पहचान कर ली है। इसमें जो मुख्य आरोपी है उसका नाम नीरज कुमार है। हालांकि उसने अपना नाम आलोक रखा हुआ था। नीरज कुमार बिहार का रहने वाला है। उस पर पहले से हत्या के 2 केस दर्ज हैं और पूरे गैंग पर इसी तरह की ठगी के 4 केस पहले से दर्ज हैं।
हम्म
तो जो, जो नोएडा पुलिस है वो अब इनकी तलाश कर रही है और जो पैसा इन्होंने लिया है, जिन अकाउंट में पैसा गया है, धीरे धीरे उन अकाउंट को फ्रीज किया जा रहा है।
जी
लेकिन इन्होंने बहुत सारा पैसा कैश में लिया था, जो पैसा अब तक नहीं मिल पाया है। तो पुलिस पूरे मामले की जांच में लगी हुई है। लेकिन काफी हाई प्रोफाइल गैंग है जो इस तरह से नीट की परीक्षा पास करने के बाद भी जो बच्चे हैं उनके साथ ठगी कर रहा है और लाखों रुपए ले लिए।
हाँ।
जी।
लाखों रुपए काफी सारे लोगों के इन्होंने ठग लिए। मुकेश, बहुत बहुत शुक्रिया इस पूरी जानकारी के लिए। कुछ लोग जो इस ठगी के शिकार हुए उन्होंने एनडीटीवी से बात की, आपको पहले सुनवाते हैं कि उनके क्या क्या आरोप हैं।
मैं सेक्टर तिरसठ के इनका जो ऑफिस है डी ब्लॉक में, उसमें आया। तो वहाँ इन्होंने मुझसे कहा, मेरा जो था कि मैं शारदा कॉलेज में नोएडा में अपने बच्चे का एडमिशन कराना चाहता हूँ। तो उन्होंने कहा भी शारदा कॉलेज में क्या करोगे, हम आपको गवर्नमेंट कॉलेज में करवा देते हैं, आपको तीस लाख रुपए जो है ना खर्च करने पड़ेंगे। मैंने कहा भाई तीस लाख रुपए तो हम प्राइवेट कॉलेज में ही कर दें, करा देंगे। कहते कि नहीं, आपको जो है ना वो एक बार में ही हो जाएगा। और गवर्नमेंट कॉलेज में स्ट्रे राउंड में ऐसी सीटें होती हैं जो कैंसिल हो जाती हैं, जिसको हम कॉलेज में डोनेशन दे करके, हमारा उनका टच में होता है, हम उन्हें डोनेशन दे करके वो सीट अलॉट करा लेते हैं।
तो कभी आप इनके ऑफिस गए, देखा किस तरह से ये लोग रहते हैं, क्या मतलब?
ऑफिस में तो देखी तो ऑफिस देख के दोनों ने गड़बड़ करी है। इतने ऑफिस में एम्प्लॉइज बैठे थे ऊपर नीचे, वो देख के फिर लखनऊ भेजाया आदमी को, वहाँ देख करके सब कंफ्यूज हो गए, ऐसे कर रहे हैं। ऑफिस तो बहुत अच्छा बना रखा था उन्होंने।
हाँ, मतलब आपको लगा कि बिल्कुल जेन्युइन है सब कुछ।
हाँ, जेन्युइन है पूरा स्टाफ स्टाफ सब।
अच्छा, पूरा स्टाफ स्टाफ सब। अच्छा,
और मैं मिलने नहीं जा रहा था, ज़बरदस्ती मुझे बुलाया, ज़बरदस्ती बुलाया हमने। मैंने कहा मैं नहीं आऊँगा भाई साहब, मुझे मिलने जाके बाद कल एक दफ़ा मिल लीजिए, पैसे मत दीजिए, काम हो जाए तब पैसे दीजिएगा।
हमें वो कहा कि 19 तारीख को आप एक बजे कॉलेज पहुंच जाइएगा रिपोर्ट करने के लिए। हम वो अलॉटमेंट लेटर लेकर पहुंच गए। वहां जाकर पता चला कि और लेटर इतना ओरिजिनल था कि जो डेली डॉक्यूमेंटेशन कर रहा है गवर्नमेंट कॉलेज में, वो भी धोखा खा गया। वो भी देख के कह रहा है कि लाइए डॉक्यूमेंट लाइए और ये वो। फिर मैंने कहा आप एक बार ही चेक कर लो, क्योंकि पेरेंट्स और भी थे वहां पर जिनके साथ ये फ्रॉड हुआ हुआ था। कहता है नहीं ये तो फर्जी है। मैंने कहा आपने तो कहा कि अभी ओरिजिनल है, डॉक्यूमेंट्स लाओ, क्योंकि वो लेटर ही इतना ओरिजिनल था कि हम लोग ऑल सब एजुकेटेड लोग धोखा खा गए। और जैसे ही वहां पर हमने वापस कॉल किया तो सब लोगों के मोबाइल ऑफ हो गए और उसके बाद कोई कांटेक्ट नहीं हो पाया।
तो ये पूरी सुनियोजित तरीके से लोगों को कैसे बेवकूफ बनाया गया, लेकिन इसके पीछे जो लालसा है, हर माता पिता चाहता है कि उसके बच्चे डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, और उसी की होड़ में शायद इस तरीके के हथकंडे अपनाने से भी लोग पीछे नहीं हटते। उनको लगता है पैसा देके अगर एडमिशन हो रहा है तो करा देना चाहिए, बच्चे का करियर बन जाएगा। इस पर थोड़े आंकड़े आपके सामने मैं जरूर रखना चाहता हूं कि किस तरीके से मेडिकल कॉलेजों में क्यों इतना आसान क्यों हो जाता है कि लोग इतनी जल्दी बेवकूफ बन जाते हैं, क्योंकि लोगों के अंदर ऐसा चाहते हैं कि उनके बच्चे ज्यादा से ज्यादा डॉक्टर बने, इंजीनियर बने। अब मेडिकल कॉलेजों में दाखिले का सपने की अगर हम बात करें तो कुछ आंकड़े आपके सामने रखते हैं। हर साल 18 लाख से ज्यादा उम्मीदवार नीट का एग्जाम देते हैं। प्रवेश परीक्षा जो है वो नीट का एग्जाम देते हैं और इसके लिए उसके बाद उनको अलग अलग कॉलेज अलॉट होते हैं। नीट के जरिए कुल मिलाकर 542 मेडिकल कॉलेजों में दाखिला होता है और इसकी के आधार पर जो 15 एम्स हैं उसमें भी बच्चों को दाखिला मिलता है। डॉक्टर बनने का उनका सपना पूरा होने की तरफ वो बढ़ते हैं। प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में फीस बहुत ज्यादा होती है। प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में एक साल की फीस 11 लाख रुपए से शुरू होती है, मतलब उसके ऊपर तक जा सकती है। और सरकारी मेडिकल कॉलेज में इसी वजह से डिमांड बहुत ज्यादा होती है। बच्चे चाहते हैं कि उनका वहां पर एडमिशन हो जाए, वहां फीस भी कम होती है और साथ ही साथ काम करने का मौका भी ज्यादा मिलता है। इस देश के अंदर सीटों के मुकाबले अनुपात की अगर बात करें तो मेडिकल कॉलेज में बहुत ज्यादा एस्पिरेंट्स हैं, 18 लाख से ज्यादा एस्पिरेंट्स हैं और सीटें जो हैं वो बहुत कम हैं। आप खुद भी इस तरह से इस ठगी के शिकार ना हो, किसी ऐसे कोई आपको लालच दे कि आपके बच्चे का एडमिशन मेडिकल में करा देंगे, इंजीनियरिंग में करा देंगे, उसके लिए कुछ बातों की एहतियात जरूर रखनी चाहिए और उसी को हम आपके सामने दोहराना भी चाहते हैं। दाखिले जो हैं वो सिर्फ सरकारी काउंसलिंग के जरिए होते हैं। कोई भी अगर आपको कह रहा है कि हम सरकारी मेडिकल कॉलेज में, इंजीनियरिंग कॉलेज में करा देंगे, पैसा दे दीजिए, वो सीट मैनेजमेंट कोटे की है, वो बिल्कुल आपको गलत बता रहा है, वो आपको बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहा है। सीधे भर्ती करवाने के बहकावे में बिल्कुल भी ना आए। अगर आपके बच्चे की रैंक है, काउंसलिंग के बाद ही उसको सीट मिलेगी। नीट पास करना इसके लिए बहुत जरूरी होता है। कोई कहे कि एक करोड़ रुपए में बिना नीट पास करे आपको मेडिकल कॉलेज में एंट्रेंस मिल जाएगा, समझ लीजिए आपके पैसे लेके वो रफू चक्कर होने वाला है। किसी अनजान कॉल या मैसेज की जांच जरूर कर लें और काउंसलिंग के लिए भी अगर कोई आपसे पैसे मांगता है तो ऐसा कानूनन अपराध है। काउंसलिंग के लिए कोई पैसा नहीं लगता है। ऐसे पैसे किसी को भी ना दें जिससे कि बाद में आपके बच्चे का सपना भी धरा का धरा रह जाए और आपके जेब से पैसे भी निकल जाए। तो इन बातों का ध्यान जरूर रखें। चलिए।